Hello friends, welcome to my channel back to the basics. दोस्तों, हमारे चैनल का एक ही लक्ष्य है to crack UPSC examination but without any fear, and to remove this fear we need to increase our efforts, क्योंकि एफर्ट्स के बदौलत ही आप किसी भी बड़े से बड़े काम को अंजाम दे सकते हैं। इसी एफर्ट्स की कड़ी में दोस्तों हम लोग सॉल्व कर रहे हैं Geography रिलेटेड MCQs। और आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों आज का टॉपिक है Agriculture. मेरा नाम है आनंद मोहन। मैंने अभी तक UPSC के तीन परीक्षाएं दी हैं और इन तीनों ही अटेम्प्ट्स में मेरा Prelims आसानी से क्लियर हो गया है और इसी कारण से मैं आप सभी लोगों की हेल्प करना चाहता हूँ Prelims क्रैक करने में। आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, what are the advantages of conservation agriculture. तो कंजर्वेशन Agriculture का क्या-क्या एडवांटेज है? तो देखिए, कंजर्वेशन Agriculture होता क्या है? कंजर्वेशन Agriculture एक फार्मिंग सिस्टम है, ठीक है। कंजर्वेशन Agriculture क्या है? एक फार्मिंग सिस्टम है, यानी एक Agriculture का मेथड है, ठीक है। इसमें जो है आपका जो डिग्रेडेड लैंड्स होता है उसको रीजनरेट किया जाता है, रीजनरेट किया जाता है। डिग्रेडेड लैंड कैसे कैसे हो सकता है? जैसे सेलाइन लैंड हो गया आपका, ठीक है, या ओवर यूज ऑफ फर्टिलाइजर के कारण जो डिग्रेडेड लैंड हो गया, या इरोजन के कारण जो डिग्रेडेड लैंड हो गया, तो उसको क्या किया जाता है? उसको रीजनरेट किया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो अब चलिए इसके बारे में हम लोग देखते हैं क्वेश्चंस क्या क्या है। तो कंजर्वेशन Agriculture के अंतर्गत reduction of production and labour cost possible है। हाँ बिल्कुल पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि कंजर्वेशन Agriculture का एक तरीका ये है कि आप जो है उसकी मिनिमम टिलिंग करें। मिनिमम टिलिंग करेंगे तो हर बार टिलिंग करने के लिए आपको क्या चाहिए? हर बार टिलिंग करने के लिए आपको लेबर कॉस्ट चाहिए, लेबर चाहिए। तो आप टिलिंग उसकी मिनिमम टिलिंग या जीरो टिलिंग कर रहे हैं तो आपका लेबर कॉस्ट बचेगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट वन आपका करेक्ट होगा। दूसरा देखिए, it is possible to employ principles of conservation agriculture in a variety of agricultural landscapes. बिल्कुल सही बात है, जैसा भी एग्रीकल्चरल लैंडस्केप हो वहाँ पर कंजर्वेशन Agriculture का कोई ना कोई प्रिंसिपल्स एप्लीकेबल हो सकता है दोस्तों। तो आपका सेकेंड स्टेटमेंट भी आपका क्या है, सही है। थर्ड देखिए, increase in biodiversity is possible.
This is also true दोस्तों, क्योंकि जब आप ज़्यादा लैंड टिलिंग नहीं करते हैं, ठीक है, तो सॉइल के जो नेचुरल बैक्टीरिया, नेचुरल जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, नेचुरल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं, वो ग्रो करते हैं, ठीक है। जनरली जब हम लोग बहुत ज़्यादा बार टिलिंग करते हैं, उसमें हम लोग केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स, वीडीसाइड्स लगाते हैं, तो ये नेचुरल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स धीरे धीरे सॉइल के ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। बट जब हम लोग कंजर्वेशन Agriculture अडॉप्ट करेंगे तो फिर बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो सबसे पहले तो माइक्रो बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज होगी एंड इसके अलावा जनरल बायोडाइवर्सिटी भी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो third statement is also correct. तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो गया option number D, all of the above. देखिए कंजर्वेशन Agriculture के तहत क्या क्या किया जाता है, एक तो परमानेंट सॉइल कवर होना चाहिए, ठीक है, यानी सॉइल में कुछ ना कुछ हमेशा लगा ही हुआ रहेगा। फिर देखिए मिनिमम सॉइल डिस्टर्बेंस होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम टिलिंग, जीरो टिलिंग ऐसा होता है। फिर डाइवर्सिफिकेशन ऑफ प्लांट स्पीसीज होना चाहिए, ये नहीं कि सिर्फ वीट और पैडी लगाए जा रहे हैं, बल्कि मिलेट्स और भी बाकी वेजिटेबल्स इत्यादि भी वहाँ पर लगाए जाते हैं, पल्सेस, ऑयल सीड्स इत्यादि। तो क्वेश्चन वन हो गया। क्वेश्चन टू देखते हैं दोस्तों। एक सेकेंड का मुझे ब्रेक दीजिए, पानी थोड़ा पी लेता हूँ मैं। आइए दोस्तों क्वेश्चन सेकेंड देखते हैं। यहाँ एक टर्म दिया हुआ है, what are the applications of allelopathy in agriculture. तो एलीलोपैथी क्या होता है ये पहले समझिए दोस्तों। एलीलोपैथी एक बायोलॉजिकल वॉरफेयर है। ये समझ लीजिए कि एक स्पीसीज, वन स्पीसीज जो है वो दूसरे स्पीसीज को क्या कर रही है, डिस्ट्रॉय करने का काम कर रही है या उसको कंट्रोल, उसके ग्रोथ को स्टॉप करने का काम कर रही है, ठीक है। तो अब अब सोचिए कि वीडीसाइड्स भी तो कुछ इसी इसी तरीके का काम करते हैं। वीडीसाइड्स क्या करते हैं, दूसरे वीड्स को या तो उनकी ग्रोथ को स्टंटिंग कर देते हैं या तो उनको पूरी तरीके से मार ही देते हैं, ठीक है, या इंसेक्ट्स को वो मार देते हैं, ठीक है। तो इससे हम लोग को ये पता चल रहा है कि एलीलोपैथी जो है ये तो बायोलॉजिकल वॉरफेयर है, ठीक है, मतलब ये एक बायोलॉजिकल फिनोमिना है और वीडीसाइड्स यानी यही काम हम लोग केमिकल्स के थ्रू करते हैं। तो ऑर्गेनिक जो Agriculture होगा उसमें ये एलीलोपैथी यूज किया जा सकता है, यानी एक स्पीसीज के किसी क्वालिटी को हम लोग यूज कर सकते हैं अपने ओवरऑल Agriculture में।
तो आइए इसमें देखते हैं कि cost of weedicides can be reduced as weed management is possible. बिल्कुल सही बात है, हम लोग एलीलोपैथी का यूज करेंगे, किसी ऐसे स्पीसीज का यूज करेंगे जो पर्टिकुलर वीड्स को क्या करता हो, हार्म करता हो। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। फिर देखिए, management and control of all insects and pests is a possibility. दोस्तों कोई भी कोई भी जो बायोलॉजिकल वॉरफेयर जो है, ऐसा जरूरी नहीं कि वो सभी वीड्स को, सभी वीड्स को ही हार्म करता हो, ठीक है, या सभी इंसेक्ट्स को ही वो क्या करता हो, कंट्रोल करता हो, तो ये पॉसिबल नहीं है दोस्तों, ठीक है। फिर थर्ड देखिए, reduction in development of yellow rust disease in wheat is is possible. तो ये एक पर्टिकुलर डिजीज है वीट से रिलेटेड, हाँ, तो ऐसा हो सकता है कि कोई हम लोग ऐसा एलीलोपैथी एजेंट ले जिससे कि ये वीट वाली डिजीज, येलो रस्ट डिजीज, इसको कंट्रोल किया जा सके, तो ठीक है। एंड स्पेशली मैं बताऊं तो इसके लिए यूज किया जाता है धतूरा को, लेकिन अगेन दोस्तों धतूरा का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि ये न्यूरोटॉक्सिक सब्सटेंस होता है, न्यूरोटॉक्सिक सब्सटेंस होता है। अगर ये वीट में प्रोड्यूस में अगर ये मिक्स हो जाए और अगर उसको लोग खा लें तो फिर थोड़े थोड़े वो लोग पागल हो सकते हैं। फोर्थ स्टेटमेंट देखिए, increased resistance towards abiotic stress is possible. तो हम लोग जो है देखिए दो टाइप के स्ट्रेस हैं, बायोटिक और एबायोटिक। तो ये जो आपके एलीलोपैथी एजेंट्स हैं ये बायोटिक स्ट्रेस से भी बचा सकते हैं और लॉन्ग टर्म में वो एबायोटिक स्ट्रेस से भी बचा सकते हैं। तो फोर्थ स्टेटमेंट आपका भी सही है। तो यहाँ पर सेकेंड को छुड़ा करके one three four all are correct, तो right answer will be option number B, ठीक है। बस इस स्टेटमेंट को आपको हटाना था क्योंकि ये वैसे भी थोड़ा एक्सट्रीम स्टेटमेंट है कि management and control of all insects and pests is a possibility, ठीक है। तो यानी एक भी ऐसा इंसेक्ट या पेस्ट नहीं है जिसको कि एलीलोपैथी के द्वारा उसका निपटान ना किया जा सके। तो ये टाइप, इस टाइप के स्टेटमेंट्स तो दोस्तों एक्चुअली गलत ही हो जाएंगे, ठीक है। इसको देख लीजिए आप, एलीलोपैथी बस क्या है ये समझ लीजिए फिलहाल आप। तो allelopathy is a biological phenomenon, a chemical warfare, ठीक है, among the plants imposed by one plant on other, एक प्लांट के द्वारा दूसरे पर इम्पोज किया जाता है, to suppress the latter and take advantage of that suppression. यानी एक प्लांट के द्वारा दूसरे प्लांट के सप्रेस ग्रोथ को सप्रेस किया जाता है और इसी इसको इसके सप्रेस इसके ग्रोथ को सप्रेस करके खुद के ग्रोथ को बढ़ावा दिया जाता है। An organism produces one or more biochemicals that influence the germination, growth, survival and reproduction of other organisms. ठीक है, यानी अलग अलग स्टेजेस पर वो उन दूसरे प्लांट्स को टारगेट किया जा सकता है, या तो जर्मिनेशन स्टेज पर, ग्रोथ स्टेज पर, सर्वाइवल या फिर रिप्रोडक्शन स्टेज पर।
ठीक है, तो ये आप समझ लीजिए। आइए क्वेश्चन थर्ड देखते हैं दोस्तों। Which of the following are used as fertilizers in the process of fertigation. देखिए फर्टिगेशन टर्म एक बार पूछा गया था UPSC में, ठीक है। फर्टिगेशन क्या होता है ऐसे कुछ पूछा गया था। तो यहाँ पर आपका थोड़ा सा जनरल लॉजिक जो है वो काम कर सकता है, ठीक है, बट वैसे जनरल लॉजिक में मत जाइए, या आप आराम से इन्वायरमेंट की कोई भी बुक में ये सब टर्म्स आपको मिल जाएंगे। Fertigation is nothing but fertilizer plus irrigation, ठीक है। तो कई बार इरिगेशन, स्पेशली कैसे इरिगेशन में, स्प्रिंकलर इरिगेशन में, स्प्रिंकलर इरिगेशन में क्या किया जाता है, कुछ जो वाटर सोल्यूबल, सोल्यूबल फर्टिलाइजर्स हैं उनको मिक्स कर दिया जाता है, ठीक है, और फिर उसी से इरिगेशन किया जाता है। तो इस इरिगेशन को हम लोग बोलते हैं फर्टिगेशन, ठीक है। तो बोल रहा है कि इसमें से कौन सा फर्टिलाइजर्स जो है फर्टिगेशन के लिए सूटेबल है। तो दोस्तों हम लोग को बस ये ध्यान में रखना है कि फर्टिलाइजर अगर वाटर सोल्यूबल हुआ, ठीक है, तब वो फर्टिगेशन के लिए, अ, सूटेबल होगा। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप भी खेती नहीं करते, मैं भी खेती नहीं करता हूँ, ठीक है। तो हम लोगों को याद करना होगा कि कौन-कौन से जो, अ, फर्टिलाइजर्स हैं वो वाटर सोल्यूबल हैं। तो अमोनियम नाइट्रेट वाटर सोल्यूबल है, हाँ बिल्कुल है। पोटेशियम सल्फेट वाटर सोल्यूबल है, बिल्कुल है। फॉस्फोरिक एसिड मोस्टली सारे एसिड वाटर सोल्यूबल होते हैं। यूरिया अगेन वाटर सोल्यूबल है। मोनो अमोनियम फॉस्फेट ये भी वाटर सोल्यूबल है। तो all these are water soluble दोस्तों। तो थर्ड का राइट आंसर हो जाएगा D, one two three four and five. देखिए ये आपको पहले से याद नहीं होगा तो आप अभी से इसको याद कर लीजिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को एक अपॉर्चुनिटी बनाइए ये सीख, ये सीखने के लिए कि कौन-कौन से, अ, फर्टिलाइजर्स आपके वाटर सोल्यूबल हैं। Ammonium nitrate is water soluble, potassium sulphate is water soluble, phosphoric acid is water soluble, urea is water soluble and mono ammonium phosphate is water soluble, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं दोस्तों। With reference to critical period of weed competition in farming practices consider the following statements. देखिए critical period of weed competition क्या होता है। एक मान लीजिए गेहूं का पौधा यहाँ हम लोग लगाए हुए हैं, ये खेत है, ठीक है, और यहाँ गेहूं उगाया जा रहा है, ठीक है, और इसके बगल में क्या होगा, जब गेहूं के लिए तो हम लोग खाद पानी सब कुछ दे रहे हैं, इसके साथ साथ में एक वीड भी ग्रो करेगा। तो वीड की ग्रोथ के कई स्टेजेस होंगे। एक तो इसका स्टेज हो सकता है बर्थ, ठीक है, और स्टेज हो जाएगा इसका ग्रोथ, और एक स्टेज हो सकता है इसका फ्लावरिंग, एंड अलग अलग स्टेजेस होगा, ठीक है। तो देखिए या तो इसको बर्थ के स्टेज पर हम लोग हटा दें, या ग्रोथ के स्टेज पर इसको हटा दें, या तो इसको फ्लावरिंग के स्टेज पर इसको हटा दें, ठीक है। किसी भी स्टेज पर हम लोग इस वीड को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन देखिए उस वो वाला फेज जिसमें कि इस वीड को कंट्रोल करने पर देखिए एक तो प्लांट का ग्रोथ विदाउट वीड और एक plant growth with weed. तो प्लांट ग्रोथ विथ वीड तो क्या होगा, लेस होगा, और प्लांट ग्रोथ विदाउट वीड क्या होगा, ज़्यादा होगा। अब वीड को ऐसे टाइम में हटाया जाए, ठीक है, कि प्लांट का ग्रोथ उत, उतना ही हो जितना कि प्लांट का ग्रोथ विदाउट वीड हो। देखिए वीड अगर थोड़े टाइम के लिए भी रहा है तो वो थोड़ा ना थोड़ा तो इम्पैक्ट करेगा ही, लेकिन एक ऐसा क्रूशियल टाइम होता है पूरे वीड वीड मैनेजमेंट में कि अगर उस टाइम वीड को कंट्रोल कर लिया जाए कंट्रोल कर लिया जाए तो प्लांट का ग्रोथ बिल्कुल ऐसा ही होगा जैसे कि पूरे सीजन में ही वीड ने इम्पैक्ट ही नहीं किया, यानी विदाउट वीड जितना प्लांट का ग्रोथ हो सकता था उतना ग्रोथ हो जाएगा। इसी पीरियड को बोला जाता है critical period period of weed competition in farming practices, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन स्टेटमेंट वन पढ़िए अब आप। It refers to the shortest time span during the crop growth when weeding results in highest economic economic returns. तो दोस्तों फर्स्ट स्टेटमेंट तो क्या है आपका टोटली ट्रू है। फिर देखिए the crop yield level obtained by weeding during this period is almost similar to that obtained in a full season of weed free conditions. मैंने यही तो बताया आपको ना, अगर इस टाइम में वीड को हटा लिया गया तो प्लांट का ग्रोथ बिल्कुल उतना ही होगा जितना कि विदाउट वीड कंडीशन में प्लांट का ग्रोथ होता। तो second is also true. Third देखिए the critical period of weed competition is approximately half of the half the duration of the crop. हाँ दोस्तों, तो अब ये जो critical period of weed competition है ये हाफ ऑफ द क्रॉप नहीं है, ये होता है one third of the crop. यानी अगर गेहूं टोटल सिक्स मंथ्स में उसका क्रॉप उसका क्रॉप टाइमिंग है, ठीक है, तो उस जो critical period of weed competition होगा सिक्स मंथ्स बटा थ्री यानी टू मंथ्स, ठीक है। तो थर्ड आपका रॉन्ग है। राइट आंसर क्या आएगा फोर का A one and two only. देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पढ़ते हैं दोस्तों। Broadcasting refers to spreading fertilizers uniformly all over the field. In this context what could be the possible disadvantages of the method of broadcasting. ठीक है, तो ब्रॉडकास्टिंग क्या है कि हम लोग इसमें फर्टिलाइजर्स को स्प्रे करते हैं। जैसे जनरली फर्टिलाइजर्स, अगर आपने थोड़ी सी भी खेती की होगी तो आपको पता होगा कि यूरिया को क्या किया जाता है, ज़मीन में ही जब खेती के प्लफिंग करने टाइम या फिर अलग-अलग टाइम में यूरिया को ज़मीन में ही हम लोग छिड़क देते हैं, ठीक है, या छिड़क देते हैं या पेड़ पौधों के जड़ों के पास उसको जा कर के ऐसे हम लोग रोपना बोलते हैं, उसको रोप देते हैं, ठीक है। तो ये होता है जनरल काम। लेकिन ब्रॉडकास्टिंग में क्या किया जाता है, जैसे वो ना सैलून में आप जाते होंगे जहाँ बाल कटवाते हैं, ठीक है, तो एक मशीन गन <laughs> जैसा उनके हाथों में होता है जिससे वो लोग पानी छिड़कते हैं आपके बालों में। तो उसी टाइप के मशीन गन में <laughs> ये फर्टिलाइजर्स को मिक्स करके उसको स्प्रेड किया जाता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है। तो जनरली ये ब्रॉडकास्टिंग मेथड से क्या होता है, जो पत्ते होते हैं, जो न्यू लीव्स होते हैं, उन पत्तों पर ही एक क्या हो जाता है, फर्टिलाइजर चिपक जाता है और वहाँ से भी कई सारे पत-, पौधे जो है बहुत अच्छा फर्टिलाइजर का एब्जॉर्प्शन भी करते हैं और फर्टिलाइजर की इफिशियंसी भी बढ़ जाती है। जैसे वन के जी यूरिया छिड़कने से पहले जितना फ़ायदा हो रहा था, अब वन के जी यूरिया छिड़कने से उससे लगभग कुछ ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ये सब है ब्रॉडकास्टिंग। लेकिन ब्रॉडकास्टिंग के कुछ लिमिटेशंस भी हैं, तो उन्हीं के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है दोस्तों, ठीक है, कि, कि ब्रॉडकास्टिंग के क्या-क्या लिमिटेशंस है। तो पहला बोल रहा है कि जो non mobile nutrients like potassium can not be utilised at all by plant roots because they move laterally over long distances. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट आपका क्या है, इनकरेक्ट है। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है कि, कि पोटेशियम जैसा जो न्यूट्रिएंट है उसको प्लांट रूट्स के द्वारा एकदम ही यूटिलाइज नहीं किया जा सकेगा, ठीक है। ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल इनकरेक्ट है, क्योंकि देखिए पोटेशियम भी आपका ज़मीन में कुछ दूर तक पेनेट्रेट करेगा, भले ही बाहर से भी हम लोग छिड़क रहे हैं उसको, ठीक है, फिर भी वो एक दो इंच तो पेनेट्रेट करेगा, तो कुछ हद तक तो रूट्स के द्वारा इसको यूज किया ही जा सकता है, ठीक है, भले बहुत ज़्यादा यूज ना किया जा सके, ठीक है, लेकिन एक दो इंच तक का जब तक प्लांट का रूट्स रहेगा तब तक तो ये इसको यूज कर ही सकता है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, इनकरेक्ट है। फिर देखिए वीड ग्रोथ में भी stimulated all over the field. देखिए ब्रॉडकास्टिंग में क्या कर रहे हैं आप, जनरली जब यूरिया हम लोग देते हैं तो प्लांट के एकदम जड़ के पास देते हैं, ठीक है, एकदम रूट्स के पास देते हैं।
तो ये यूरिया जनरली किसके द्वारा यूज किया जाएगा, प्लांट के द्वारा यूज किया जाएगा। अब पूरे फील्ड में ही हम लोग अगर ये जो फर्टिलाइजर है उसको छिड़क दे रहे हैं तो क्या होगा, प्लांट को तो मिलेगा सो मिलेगा ही, प्लस साथ के साथ वीड्स को भी उसका फायदा मिलेगा, ठीक है, जो अनवांटेड प्लांट्स हैं उसको भी इसका फायदा मिलेगा। तो वीड ग्रोथ क्या हो सकता है, स्टिमुलेट हो सकता है। तो सेकेंड स्टेटमेंट तो क्या है आपका करेक्ट है, ये इसका एक पॉसिबल डिसएडवांटेज है। फिर देखिए nitrogen losses due to denitrification may be enhanced, ये भी बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अब नाइट्रोजन ये जो भी फर्टिलाइजर है आपका वो पत्तों पर और बाहर बाहर के सरफेस पर है, ठीक है, तो वहाँ से हीट के द्वारा, ठीक है, और भी दूसरे बायोलॉजिकल प्रोसेसेस के द्वारा वो आपका फर्टिलाइजर जो है वो डीनाइट्रीफाई होकर के एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन रिलीज कर देगा, ठीक है। तो वो एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिया तो ये हमारा यूजेबल नाइट्रोजन तो नहीं रह गया, ठीक है। तो नाइट्रोजन लॉस वहाँ से काफ़ी सारा मात्रा में हो सकता है। पहले भी नाइट्रोजन लॉस होता है, ठीक है, लेकिन अब क्या है कि हम लोगों ने उसको बाहर ही छोड़ दिया है ना फर्टिलाइजर्स को, ठीक है, तो वो एक्सपोज्ड है वो फर्टिलाइजर्स डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस के लिए, जैसे सनलाइट से वो इंटरेक्ट करेगा या फिर डिफरेंट एटमॉस्फेरिक गैसेस से रिएक्ट करेगा या फिर डिफरेंट बायोलॉजिकल एजेंट से रिएक्ट करेगा और वो फिर डीनाइट्रीफाई हो सकता है। तो थर्ड इज एक्चुअली करेक्ट। तो राइट आंसर क्या होगा फिफ्थ का, option number B, two and three only. Question number six देखते हैं दोस्तों। In India metallic lead, copper sulphate and ethephon, metallic lead, copper sulphate and ethephon are viewed with apprehension. These chemicals are used as. तो जो मेटालिक लीड है, कॉपर सल्फेट है और एथेफॉन है, ये इनको किस काम के लिए यूज किया जाता है दोस्तों? तो आपको मैं बता दूं कि इन सभी चीज़ों का यूज होता है फ्रूट राइपनिंग के लिए, ठीक है, फ्रूट राइपनिंग के लिए। फ्रूट राइपनिंग के लिए और क्या क्या यूज होता है, देखिए एक तो कैल्शियम कार्बाइड यूज होता है, कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू, उसके अलावा कॉपर सल्फेट यूज होता है, उसके अलावा ऑक्सीटोसिन यूज किया जाता है आ, कद्दू वगैरह जो होता है, पंपकिन्स, उन सब की साइज को बढ़ाने के लिए। फिर वैक्स यूज किया जाता है आ, आपके फलों को ज़्यादा शाइनी बनाने के लिए, ठीक है। फिर यूज किया जाता है मेटालिक लीड, ज़्यादा ग्रीन बनाने के लिए, सब्जियों को ज़्यादा ग्रीन दिखाने के लिए मेटालिक लीड का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके लिए यूज किया जाता है कॉपर सल्फेट, ठीक है, और ये एथेफॉन। फिर लॉराइल अल्कोहल, या फिर एथिलीन गैस। तो देखिए अब ये नहीं कि इसको बैठ करके आप याद करते रहिए, बट एक बार सुन लीजिए। मेटालिक लीड जो है पौधों को ज़्यादा ग्रीन दिखाने के लिए यूज होता है। वैक्स जो है वो आपका फलों को चमकाने के लिए यूज किया जाता है। ऑक्सीटोसिन पंपकिन्स इत्यादि को इत्यादि का साइज बड़ा करने के लिए दिखाया जाता है। फिर आपका कॉपर सल्फेट है वो फलों को ज़्यादा फ्रेश रखने के लिए यूज किया जाता है। कैल्शियम कार्बाइड और इथिलीन, लॉराइल अल्कोहल और ये सारा चीज़ें यूज किया जाता है आपके फलों को पकाने के लिए, ठीक है। तो बस इतना आप एक, एक बार अभी सुन लिए, कुछ दिनों बाद दोबारा इसको सुन लेंगे अगर वीडियो को रिपीट मोड में देखेंगे तो, तो फिर आपको ये याद रह जाएगा। तो क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। एक क्वेश्चन सेवेंथ देखते हैं दोस्तों। देखिए, in the context of Indian agriculture what are the advantages of foliar feeding of, of horticulture plants, ठीक है। तो फोलियार फीडिंग क्या होता है? फोलियार फीडिंग होता है दोस्तों, uh, देखिए मैं आपको बताता हूँ फोलियार फीडिंग क्या होता है। ये एक पौधा है, ठीक है, तो इसके कुछ दिनों बाद इसके इतने बड़े-बड़े पत्ते हो जाएंगे, ठीक है, पर इस शुरुआत में ही इतने बड़े-बड़े पत्ते नहीं होते, इतने बड़े-बड़े पत्ते शुरू में इतने छोटे-छोटे पत्ते रहते हैं, ठीक है, इन्हीं को बोलते हैं फोलियर्स। तो फोलियर स्टेज में ही अगर हम लोग इसमें फर्टिलाइजर देते हैं, ठीक है, वो भी कैसे, स्प्रे करके, ज़मीन पे नहीं देना है, इसी, इसी फोलियर्स के ऊपर ही स्प्रे करना है फर्टिलाइजर्स को, ठीक है। तो इसको, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं फोलियर फीडिंग, ठीक है। अब आइए देखते हैं कि फोलियर फीडिंग का, अ, क्या-क्या बेनिफिट है। तो पहला देखिए, it has proven to be an excellent method of supplying secondary nutrients such as calcium, magnesium and sulphur to plants. तो ये बात सच है कि बहुत सारे जो, अ, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, उसको ज़मीन में देने का क्या फ़ायदा, वो थोड़ा सा उसको हम चाहिए ही, तो डायरेक्टली यहीं पर दे दो। और पत्ते उसको स्टोमेटा के माध्यम से क्या कर सकते हैं, आपको पता है, होता है कि पत्तों में छोटे-छोटे छेद होते हैं जिनको स्टोमेटा बोलते हैं, स्टोमेटा के माध्यम से उसको क्या कर सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो क्या है आपका करेक्ट है। फिर देखिए, it can avoid the problem of leaching of nutrients in the soil, बिल्कुल सही बात है, सीधे पत्तों पर दिया गया है तो अब और नीचे ग्राउंड को हम लोग क्या करेंगे, धीरे धीरे इरिगेट करेंगे तो क्या होगा, डायरेक्टली लीचिंग नहीं होगी इसकी सॉइल में, ठीक है, बहुत टाइम मिल जाएगा इन पौधों को इसको एब्जॉर्ब करने के लिए, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपका क्या है, करेक्ट है। फिर थर्ड देखिए, the nutrients can be mixed with pesticides thereby achieving a synergic effect and additional saving on application costs. ये भी सही बात है कि यहाँ फर्टिलाइजर्स के साथ अगर पेस्टिसाइड्स भी मिला दिया गया, ठीक है, या वीडीसाइड्स भी मिला दिया गया, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, म्यूचुअल बेनिफिट हम लोग अचीव कर सकते हैं। तो फर्टिलाइजर प्लांट को ग्रो कराने में काम कर रहा है और पेस्टिसाइड्स आसपास के पेस्ट से उसको बचाने का भी काम कर रहा है, क्योंकि पेस्ट ज़्यादातर आपके पत्ते और उन सभी जो मुलायम टहनियाँ होती हैं उनको अटैक करते हैं, तो उससे भी आप बचा सकते हैं, तो आपको डबल बेनिफिट मिल रहा है। तो सेवेंथ का क्या हो गया, थ्री भी करेक्ट हो गया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों का, सेवेंथ का question statement option number A is the correct answer. One two three all the statements are correct. I question eighth देखते हैं, ठीक है, which of the following most appropriately describes the phenomenon of pesticide treadmill. देखिए दोस्तों, अगर ऐसा कोई वर्ड आता है तो थोड़ी सी आपको जनरल जो नॉलेज है उसको यूज करनी होगी अलॉन्ग विथ कॉमन सेंस, ठीक है। पेस्टिसाइड तो आप जान ही रहे क्या है, और ट्रेडमिल क्या होता है। ट्रेडमिल पर आप भाग दौड़ते होंगे तो आप देखते होंगे कि ये ट्रेडमिल का ऐसे ये कन्वेयर बेल्ट ऐसे पीछे आता रहता है और आप इस तरह से आगे दौड़ते रहते हैं, आप दौड़ते रहते हैं। आप कितना भी इसमें दौड़ें आप, आप बहुत ज़्यादा आगे नहीं निकल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपके नीचे की जो ज़मीन है वो पीछे आ रही है, ठीक है। तो यही होता है पेस्टिसाइड ट्रेडमिल में भी। पेस्टिसाइड ट्रेड ट्रेडमिल में ऐसा होता है दोस्तों कि धीरे धीरे पेस्टिसाइड का डोज किसान बढ़ाते जाते हैं, ठीक है, और मतलब इसी जैसे ये ट्रेडमिल है, ट्रेडमिल पीछे आ रहा है, ट्रेडमिल क्या हो रहा है, पीछे आ रहा है। अगर आप इस जगह पर खड़े हैं, ठीक है, इस जगह पर खड़े हैं, तो इसी जगह पर आपको खड़े रहने के लिए क्या करना होगा, अपनी स्पीड को धीरे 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 क्या होता रहना, बढ़ाते रहना होगा, मतलब आपको लगातार दौड़ते रहना होगा ताकि आप सिर्फ इस जगह पर खड़े रह सकें, ठीक है। तो वही काम होता है पेस्टिसाइड के, के केस में भी कि, कि हम लोग को धीरे धीरे पेस्टिसाइड की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, जो कि पहले जो काम आपका कम मात्रा में हो जाता था वो काम अब आपका ज़्यादा मात्रा वो पेस्टिसाइड्स में होता है, ठीक है। तो अब इसका देखिए स्टेटमेंट्स देखिए, बायोमैग्निफिकेशन ऑफ पेस्टिसाइड्स नहीं, बायोमैग्निफिकेशन से इसका कोई लेना देना नहीं है। Resistance in plant species due to erratic and prolonged use of pesticides, ये भी नहीं है।
Increase in doses of pesticide to prevent the resurgence of pests that were being controlled with smaller doses earlier. बिल्कुल पहले की पोजीशन को मेंटेन करने के लिए ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है, ठीक है। तो इसी को बोला जा रहा है पेस्टिसाइड ट्रेडमिल, ठीक है। पहले की पोजीशन को, यानी पहले जितने, पहले की जितने क्रॉप प्रोडक्शन के लिए हम लोग को क्या करना पड़ा, अब ज़्यादा पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। तो एट्थ का राइट आंसर हो जाएगा option number C, increase in doses of pesticides to prevent the resurgence of pests that were being controlled with smaller doses of doses of pesticides earlier, and this phenomena is called as pesticide treadmill. So देख लीजिए दोस्तों, आइए देखते हैं कंसीडर द फॉलोइंग। यहाँ पर बहुत सारे क्रॉप्स के नाम दिए हुए हैं, root and tuber crops, coconut, cocoa, coffee, bamboo and mushrooms. Which of the above are included under the mission for integrated development of horticulture. ऐसा कोई भी मिशन आए तो आपको ये ध्यान में रखना है दोस्तों कि वो कि, किसके किसके लिए एप्लीकेबल है। जैसे एक मिशन आया था टॉप, या इसको ऑपरेशन ग्रीन्स बोलते थे, तो आपको पता होना चाहिए कि top is, is meant for tomato, onion and potato. बाद में टॉप को कर दिया गया टॉप टू टोटल, यानी टोमेटो, ऑनियन, पोटैटो के साथ और भी जो वेजिटेबल्स हैं उन सबको भी इसमें इंक्लूड कर लिया गया, ठीक है। तो बट ऐसा बोला गया टॉप टू टोटल, बट ऐसा नहीं कि सारे वेजिटेबल्स, इसमें कुछ बीस इक्कीस ऐसे वेजिटेबल्स थे वो इसमें इंक्लूड किए गए थे। तो ये सारे नाम जो है ना आपको ऐसे ध्यान में रखना चाहिए, तो क्योंकि इस टाइप के स्कीम्स का नाम दे करके आपसे क्वेश्चन तो पूछा जा ही सकता है, ठीक है, कि बताओ ये स्कीम इसमें इसको सर्व कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो एनीवेज यहाँ पर ये कॉफ़ी को छोड़ करके, कॉफ़ी को हटा करके आपके बाकी सारे क्रॉप्स जो हैं वो mission integrated development of horticulture में शामिल हैं दोस्तों। तो अब इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। रूट एंड ट्यूबर क्रॉप्स ये शामिल है, कोकोनट शामिल है, कोकोआ शामिल है, बैम्बू शामिल है एंड मशरूम शामिल है under mission for integrated development of horticulture. तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, one two three five and six only. तो देख लीजिए, देखिए यहाँ पर किसी क्रॉप की बात की जा रही है, जनरली ऐसा आपसे पूछा जाएगा, और ऐसा क्यों पूछा जाएगा, क्योंकि ncert में डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स की कंडीशंस इसी तरीके के पैराग्राफ में लिखी हुई है। ये पैराग्राफ्स वहीं से उठाया जाता है और UPSC ऐसा कई बार पूछ चुकी है, जैसे शुगर केन का, कॉटन का, इवन वीट का, ठीक है, अलग अलग ईयर्स में। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसीलिए ncert को पढ़ना है। ncert की समरी पढ़ेंगे, समरी पढ़ेंगे तो इस टाइप के पैसेजेज आपको थोड़ी याद रहेंगे, क्योंकि वो इस टाइप के पैसेज को एक अलग ही लैंग्वेज में यूज आपको प्रेजेंट करेंगे, है ना। तो इसीलिए ncert को पढ़िए। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखते हैं दोस्तों। तो the crop is tropical in nature but can be grown in sub tropical areas as well, यानी ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल एरियाज में इसको ग्रो किया जा सकता है। It requires well distributed rainfall of 50 to 100 centimetres for its growth. तो 50 टू 100 सेंटीमीटर जो है इसको रेनफॉल चाहिए, ठीक है। Curing, curing is an important process that makes the crop ready for the market. A well drained fertile sandy loam is suitable for its growth. दोस्तों क्यूरिंग जो है इंडिया में एक क्रॉप क्या किया जाता है, उसको बोलते हैं टोबैको, ठीक है। टोबैको उगाया जाता है ज़्यादातर आपका आंध्र प्रदेश में और गुजरात वगैरह में, ठीक है। अब देखिए आंध्र प्रदेश का एग्जाम्पल लिख लीजिए, केस इन एग्जाम्पल, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में आपका कितना ये होता है, रेनफॉल होता है, क्या बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है? 200 सेंटीमीटर से अधिक रेनफॉल नहीं। क्या 100 से 200 के बीच में होता है, यानी वो मॉइस्ट डेसिडुअस वाले रेंज में नहीं। इसका आंध्र प्रदेश का जो है, ये मैंने आपको बताया था कल, ठीक है, कि यहाँ पर थोड़ा सा ये रेन शेडो टाइप का पार्ट है, तो यहाँ तो बहुत कम बारिश होगी और इसके आसपास के एरिया में जस्ट अगर थोड़ा सा ये कर लो तो वहाँ थोड़ी थोड़ी आपकी बारिश होगी। तो 50 टू 100 वाला आपका रेंज यहाँ पर पकड़ा जाएगा, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि ये कि कौन से क्रॉप की बात की जा रही है, यहाँ पर बात की जा रही है टोबैको की, ठीक है, क्योंकि टी वगैरह के लिए क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा बारिश चाहिए, ठीक है। और क्यूरिंग जो है, क्यूरिंग यानी पत्तों को कटिंग करने के बाद इसको कुछ केमिकल्स वगैरह डाल करके उसको ड्राई किया जाता है ताकि पत्ते बाद में आ, मतलब सिगरेट्स या फिर बीड़ी <laughs> या सिगार या फिर जो भी चूइंग टोबैको होता है उसके लिए उसका यूज किया जा सके। तो इसके लिए एक प्रोसेस करना पड़ता है जिसका नाम होता है क्यूरिंग, ठीक है। तो टेंथ का राइट आंसर क्या होगा, option number A tobacco.
और वो पैसेज जो है वो आपको याद रखना है दोस्तों। देखिए इंडिया में ये सारे टोबैको होते हैं, Nicotiana tabacum and Nicotiana rustica, ठीक है। बाकी आप देख लीजिए, annual range 50 to 100 centimetre rainfall, frost नहीं होना चाहिए, ब्राइट रेनलेस वेदर होना चाहिए, ठीक है, well drained friable sandy loams होना चाहिए, और बाकी ठीक है। एक क्वेश्चन एलेवेंथ देखते हैं। A state in India has the following characteristics. एक ऐसा स्टेट है जिसके कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ बताए हुए हैं और उस स्टेट को आइडेंटिफाई करना है आपको, ठीक है। It is the largest producer of nutri cereals in India. Nutri cereals यानी मिलेट्स, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। फिर देखिए, the climate ranges from arid to semi arid due to high variability in south western monsoon rainfall, यानी ये डेजर्ट टाइप का क्लाइमेट है। The agrarian community relies on traditional water harvesting structure such as jhalra, jhalras and khadins, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप किसी भी एक स्टेटमेंट से आप इसके राइट आंसर तक पहुंच सकते हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। यहाँ पर सबसे ज़्यादा मात्रा में न्यूट्री सीरियल्स होता है, मिलेट्स का प्रोडक्शन सबसे हाई है, ठीक है। उसके बाद आ, ये सेमी एरिड और एरिड कंडीशन ऑब्वियस बात है, ये तो डेजर्ट ही है, ठीक है। और यहीं पर आपके बहुत सारे ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, जिसमें झालराज है, खादीन है, फिर इसके बाद टंका है, जोहड़ है, ठीक है। उसके अलावा बावली है, बावरी, बावली जो भी बोलिए, ठीक है। और सरोवर, पोखर, ये सब भी यहाँ पर यूज होता है दोस्तों। तो देख लीजिए। एक क्वेश्चन ट्वेल्थ देखते हैं। अब अगेन यहाँ पर एक कीवर्ड दिया हुआ है, टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी। अब ऐसे क्वेश्चंस किया तो आपको पता है या तो नहीं पता। टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जनरली कुछ सीड मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, जैसे कारगिल एंड मोनसेंटो, इन लोगों ने high yielding varieties seed produce की। इन सीड्स को यूज करके आपने क्रॉप प्रोड्यूस कर लिया, जैसे फॉर एग्जांपल गेहूं, ठीक है, वीट प्रोड्यूस कर लिया। अब क्या किया, इस वीट में से जितना यूज करना था, बेचना था वो बेच लिया, और कुछ वीट को बचा लिया अगले साल एज ए सीड।
ठीक है। तो अगले साल अगर आप इसको एज ए सीड यूज कर लेंगे तो क्या आपको करगिल एंड मोनसेंटो से फिर से दोबारा एच वाई वी सीड्स खरीदना पड़ेगा? नहीं खरीदना पड़ेगा। तो इससे तो इस कंपनी का लॉस हुआ। और आपको पता है कि जो इस टाइप की कंपनीज होती हैं वो तो ऐसा नहीं चाहेंगे कि आप सेल्फ डिपेंडेंट हो जाओ, ठीक है। तो इसीलिए ये लोग क्या करती हैं, एक टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं जिनका नाम होता है टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी, कि इस सीड्स से क्रॉप तो प्रोड्यूस होगा पर उस क्रॉप से आपको दोबारा ऐसा सीड नहीं मिलेगा जिससे कि आप खेती कर सके, ठीक है। तो आप देखिए यही इसका है टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर कहाँ पर ये दिया हुआ है कि gene editing technology that completely eliminates mutation of disease, इसका कोई मतलब नहीं है। Genetic modification of crops to make them produce sterile seeds in the second generation, बिल्कुल देखिए फर्स्ट जनरेशन तो यही सीड हुआ जो इन लोगों ने प्रोवाइड किया है, बट सेकेंड जनरेशन में जो सीड मिल रहा है वो स्टेराइल है, यानी उसको यूज करके खेती नहीं की जा सकती है। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी, टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी, ठीक है। इन सीड्स को टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी के साथ एक और कीवर्ड याद कर लीजिए, टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी को ही बोला जाता है सुइसाइड, सुइसाइड सीड्स टेक्नोलॉजी। तो आपको ये याद हो जाएगा कि हाँ टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी क्या है, सुसाइड सीड्स टेक्नोलॉजी, मतलब ऐसा सीड जिससे दूसरे जनरेशन में फिर से खेती नहीं की जा सकती, यानी दोबारा आपको खरीदने जाना ही पड़ेगा सीड्स, ठीक है। आइए दोस्तों क्वेश्चन थर्टींथ देखते हैं। With reference to direct seeding of rice, DSR method है दोस्तों। एक तो आपको पता है कि जिसमें हम जो राइस की खेती करते हैं तो उसमें होती है ट्रांसप्लांटेशन। तो ट्रांसप्लांटेशन मेथड में क्या होता है कि सीड्स को पहले नर्सरी में उगाया जाता है और नर्सरी में उस सीड्स से बन जाते हैं छोटे-छोटे प्लांट्स। उन प्लांट्स को नर्सरी से निकाल करके दोबारा जो है पूरा बढ़िया मल्च किया हुआ पानी में उसको लगाया जाता है दोस्तों, ठीक है। बट यहाँ इतना ज़्यादा पानी ये होता है कि इससे काफ़ी सारे नुकसान होते हैं, तो बहुत ज़्यादा पानी का यूज होता है, ठीक है। फिर नर्सरी से इधर ट्रांसप्लांट करने के केस में बहुत सारे आपके जो प्लांट्स के जो स्मॉल रूट्स होते हैं, जिसको फाइबर रूट्स बोलते हैं, उनका लॉस हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके काफ़ी नुकसान है और कुछ फायदे हैं डीएसआर मेथड के। तो अब हम लोग देखते हैं कि DSR mature seven to ten days earlier than transplanted rice. बिल्कुल ये स्टेटमेंट आपका क्या है, बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जब, जब ट्रांसप्लांटेड राइस को नए जगह पर लगाया जाता है, ट्रांसप्लांट किया जाता है, तो शुरुआती के कुछ दिन तो उसको क्या करने पड़ते हैं, अपने नए रूट्स ग्रो कराने पड़ते हैं, ठीक है।
तो ये बात सही है कि डीएसआर मेथड से सात से दस, दस दिन पहले ही आपका राइस मेच्योर हो जाएगा, ठीक है। फिर दूसरा स्टेटमेंट देखिए दोस्तों, there is greater crop weed competition in DSR then that in the transplanted rice. देखिए ये भी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि डीएसआर मेथड में हम लोग क्या करेंगे कि सीधे बीज को लगा दिया एक जगह पर, ठीक है, तो बीज भी ग्रो कर रहा है और वहाँ फर्टिलाइजर दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, बीज भी ग्रो कर रहा है और वीड्स भी ग्रो कर रहा है, ठीक है, बीज भी ग्रो करेगा और वीड्स भी ग्रो करेगा। लेकिन ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है कि पहले एकदम खेत बिल्कुल एकदम साफ क्लीन खेत है और इसमें सीधे हम लोगों ने क्या किया, राइस को लगा दिया, थोड़ा बड़ा बड़ा इसके प्लांट को ही हम लोग इसमें लगा देते हैं, ठीक है। अब ये प्लांट ऑलरेडी क्या चल रहा है, आगे चल रहा है, तो अब नया जो वीड है यहाँ जन्म लेगा, फिर धीरे धीरे ग्रो करेगा, तो ये इसको ज़्यादा कंपटीशन नहीं दे पाएगा। लेकिन डीएसआर मेथड में आपको राइस को, राइस के प्लांट्स को ज़्यादा कंपटीशन मिलेगा, ठीक है। तो there is greater crop weed competition in DSR than in the transplanted rice, तो this statement is also correct. Third देखिए, the seed requirement for DSR is lower than that required in the transplantation method. दोस्तों देखिए, एक तो यहाँ पर हम लोग प्लांट्स को चुन चुन करके लगा रहे हैं ट्रांसप्लांटेशन मेथड में, अगर कोई भी एक दो गलत खराब हुआ तो नर्सरी में ही उसको छोड़ दिया, ठीक है। और यहाँ डीएसआर में हम लोग डायरेक्ट प्लांट्स को लगा दे रहे हैं, डायरेक्ट सीड्स को लगा दे रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि डीएसआर मेथड में क्या होगा, सीड का रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगा, क्योंकि हम लोग को पता है कि इसमें बहुत सारे प्लांट्स जो है वो उतना अच्छे से ग्रो नहीं करेंगे, ठीक है। तो हम लोग को डीएसआर में क्या करना होगा, ज़्यादा सीड्स लगाना होगा, ठीक है। बाकी ट्रांसप्लांटेशन मेथड में तो क्या है, हम लोग एकदम चुन सकते हैं जो बेस्ट प्लांट है उसको वहाँ पर लगा दिया, बाकी को छोड़ दिया। तो थर्ड स्टेटमेंट क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया दोस्तों। बाकी थर्टींथ का राइट आंसर हो गया A one and two only, ठीक है। डीएसआर उतना इफेक्टिव मेथड नहीं रह गया ना, तो इसलिए यहाँ पर ज़्यादा सीड्स आपको लगाने होंगे, बस ये समझ लीजिए। आइए, with reference to agri business farming, ठीक है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स और करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करो, ठीक है। तो एग्री बिजनेस फार्मिंग जो है दोस्तों, ये एक कॉमर्शियल फार्मिंग है, फार्मिंग है जिसकी फाइनेंसिंग जो है वो कौन करते हैं, कॉरपोरेशंस करते हैं, ठीक है। यानी इसके लिए जो भी कैपिटल चाहिए, कुछ भी चाहिए, वो बड़ी-बड़ी कंपनीज लगाते हैं, ठीक है। अब देखिए, ये एग्री बिजनेस फार्मिंग हो गई कॉमर्शियल फार्मिंग, और एक होती कॉरपोरेट फार्मिंग।
कॉरपोरेट फार्मिंग में दोस्तों जमीन से लेके सब कुछ जो है, मतलब बहुत बड़े बड़े हज़ार, दो हज़ार, बीस हज़ार एकड़ जमीन जो है वो किसी कंपनी ने खरीद लिया होता है, वो मतलब प्रॉपर एक कंपनी का ही जमीन होता है और सब कुछ कंपनी का ही होता है, ठीक है। तो वो होता है कॉरपोरेट फार्मिंग। लेकिन कॉमर्शियल फार्मिंग या फिर एग्री बिजनेस फार्मिंग में ज़मीन ऐसा भी हो सकता है कि लीज पर लिया हुआ हो, ठीक है, या किसानों के साथ किसी कॉन्ट्रैक्ट में हो, ठीक है, कोई कंपनी, और वो बेसिकली कैपिटल वो लगा रही हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। It is a type of commercial farming managed and financed by a group of a small and medium farmers who pool their lands and resources. तो देखिए, ये तो मैंने पहले ही बता दिया कि एग्री बिजनेस फार्मिंग को फाइनेंस कौन कर रहा है, फाइनेंस कर रहा है कॉर्पोरेशंस, ना कि स्मॉल फार्मर्स। तो पहला स्टेटमेंट हो गया आपका इनकरेक्ट। फिर दूसरा देखिए, it is highly mechanised and relies on chemicals and fertilisers. बिल्कुल सही बात है, जब कॉर्पोरेशंस इसको फाइनेंस कर रहे हैं तो मैकेनाइज तो होगा ही, इसमें कौन सी मशीन ये लोग नहीं लगा सकते हैं, सब सारी मशीन्स लगा सकते हैं, सारे केमिकल्स और सारे फर्टिलाइजर्स भी ये लोग यूज कर सकते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है आपका, करेक्ट है। तो फोर्टीन का राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी टू ओनली। आइए क्वेश्चन फिफ्टींथ देखते हैं। Consider the following statements regarding forage crops. Forage crops किसको बोलते हैं? चारा, जो एक मुख्यमंत्री <laughs> साहब खूब खाते थे, ठीक है। वैसे जनरली चारा गाय या भैंस बैल ये लोग खाते हैं, ठीक है। कभी-कभी <laughs> नेतागण भी उसको खाना चाहते हैं। एनीवेज, तो दोस्तों फिफ्टींथ क्वेश्चन देखते हैं। Vegetative part of forage crop is used as green fodder, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल सही बात है कि जो फॉरेज क्रॉप ही है तो उसका जो वेजिटेटिव पार्ट है उसको ग्रीन फॉडर के रूप में यूज किया जा सकता है। फिर देखिए, lemon grass, citronella, citronella grass, henna, Japanese mint are some of the examples of forage crops. दोस्तों ये सारे फॉरेज क्रॉप्स नहीं है, ठीक है, ये सारे हैं एरोमेटिक प्लांट्स जिसको हम लोग यूज कर सकते हैं स्पाइसेस की तरह, मसालों की तरह, बट ये, अ, चारा का रूप में मतलब, अ, इसको यूज नहीं किया जा सकता, ठीक है। चारे के रूप में जो ग्रा-, ग्रास का यूज किया जाता है उसमें एग्जाम्पल है, ठीक है। पहला तो करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, ये आपका इनकरेक्ट है। चारे के रूप में यूज किया जाता, जाता है दोस्तों पारा ग्रास, नाम बस सुन लीजिए, पारा ग्रास, बरमूडा ग्रास, ठीक है, रोड्स ग्रास, फिर एक होता है बार सीम, पता नहीं स्पेलिंग क्या है इसका, बट ऐसे ही कुछ होगा, बार सीम, नेपियर ग्रास, ठीक है। तो ये हो गया आपका सारा जो कि चारे के रूप में इन सभी का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो फिफ्टींथ का राइट आंसर हो गया ए वन ओनली।
आइए दोस्तों क्वेश्चन सिक्सटीन्थ देखते हैं। Which among the following are the usages of sea weeds. तो समुद्र में उगने वाले जो वीड्स होते हैं उनका क्या क्या यूज हो सकता है, ठीक है। तो जैसे फूड फॉर ह्यूमंस, बिल्कुल इससे आजकल बहुत सारे विटामिन भी बनाते हैं, मल्टी विटामिन खूब सारे बनते हैं सी वीड्स से, तो उसको इंसान खा भी सकते हैं, बिल्कुल खा सकते हैं। तो फर्स्ट इज करेक्ट है। फिर आप सेकंड देखिए, पोटेंशियल इंडिकेटर्स ऑफ पॉल्यूशन। देखिए बहुत सारे ऐसे वीड्स होते हैं जो कि एक पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट के बढ़ने पर ही वो वीड्स उगते हैं, या फिर एक पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट के उगने से वो वीड्स जो है वो उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। तो दोनों केसेस में ये सी वीड्स क्या कर रहे हैं, इंडिकेटर का काम कर रहे हैं कि कौन सा पॉल्यूटेंट, कोई पॉल्यूशन यहाँ बढ़ या घट तो नहीं गया है, ठीक है। तो सेकेंड इज एक्चुअली करेक्ट। फिर देखिए used in treatment of goitre. दोस्तों गोइटर के ट्रीटमेंट के लिए भी आपका सी वीड्स का यूज किया जाता है। गोइटर, फिर इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर के लिए भी सी वीड्स का यूज किया जाता है। तो थर्ड इज ऑल्सो करेक्ट। वैसे भी आपको पता होना चाहिए कि जो समुद्र में बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेस हैं जिसका उपयोग किया जाता है मेडिसिन्स बनाने के लिए, ठीक है। तो एनीवे सिक्सटीन्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, option number D, all of the above. देखिए with reference to macronutrients nitrogen, phosphorus and potassium, which of the following statements is are correct. यानी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स आपको पता है कितने होते हैं, तो सबसे पहले तो जान जाइए कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं टोटल छः, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, ठीक है, कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम और sulphur. Nitrogen, potassium, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, ये है आपके मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। इसके अलावा जो भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं प्लांट्स को उसको बोलते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, क्योंकि ये सारे न्यूट्रिएंट्स जो है किसी प्लांट को बहुत कम मात्रा में चाहिए होते हैं, जैसे कि जिंक, ठीक है, मोलिब्डेनम, कॉपर, अगर ये सब चाहिए होता है, ठीक है, तो चाहिए होता है कम ही मात्रा में, ठीक है। लेकिन nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और सल्फर, ये किसी भी प्लांट्स को ज़्यादा मात्रा में चाहिए होता है, ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, ठीक है। और एन, पी और के का दोस्तों इसमें एक रेशियो फिक्स किया हुआ है कि आइडियल रेशियो है इसका four is to two is to one, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
आइए देखते हैं अब स्टेटमेंट्स। तो ideal ratio considered for nitrogen, phosphorus and potassium stands at six is to three is to two. तो एन पी के का रेशियो क्या है, four is to two is to one. तो पहला तो स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, गलत हो गया। फिर देखिए phosphorus forms an integral part of nucleic, nucleic acids that are carriers of genetic information. ठीक है, तो देखिए ये बात बिल्कुल सही है, फास्फोरस जो है न्यूक्लिक एसिड जो कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करता है उसका एक, अ, इंपॉर्टेंट पार्ट बनाता है दोस्तों। ये फास्फोरस जो है ये न्यूक्लिक एसिड में प्रेजेंट होता है, ये बस आप ध्यान रखिए, phosphorus nucleic acid genetic information. तो सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट। फिर देखिए phosphorus ensures transportation of photosynthesis, synthesis नहीं होगा, सिंथेट्स होगा, फोटोसिंथेट्स थ्रू आउट द प्लांट। जैसे एक किसी प्लांट ने पत्तों के पास में कोई ग्लूकोज बनाया, फोटोसिंथेसिस के थ्रू ग्लूकोज बनाया, लेकिन उस ग्लूकोज की जरूरत पूरे, पूरे के पूरे पेड़ को है, तो उस पूरे के पूरे पेड़ तक इसको पहुंचाने का काम जो है वो कौन करेगा, ये बोल रहा है फास्फोरस करेगा, हालांकि ये काम फास्फोरस नहीं करेगा, ये काम करेगा पोटेशियम। ध्यान में रखिएगा जो फोटोसिंथेट्स हैं यानी रिजल्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस जो हो रहा है, रिजल्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस क्या है, ग्लूकोज या फ्रुक्टोज, ठीक है, तो उसको जो है पूरे पेड़ तक पहुंचाने का काम कौन करेगा, वो काम करेगा potassium. Potassium ensures transportation of photosynthates throughout the plant. तो थर्ड स्टेटमेंट तो गलत है क्योंकि यहाँ फास्फोरस दिया हुआ था ना कि पोटेशियम। दोस्तों सेवनटीन्थ का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी टू ओनली। तो देख लीजिए। आइए क्वेश्चन एटीन्थ देखते हैं दोस्तों। With reference to mixed farming which of the following statements is are correct. तो मिक्स्ड फार्मिंग से रिलेटेड यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। देखिए mixed farming is a characterised by low capital expenditure on agricultural inputs. देखिए मिक्स्ड फार्मिंग होती क्या है, मिक्स्ड फार्मिंग होती है जहाँ पे क्रॉप, क्रॉप्स भी लगाए जा रहे हैं, आप एनिमल फार्मिंग भी कर रहे हैं, ठीक है, कुछ फिशरीज वगैरह का भी उत्पादन कर लो, ठीक है, तो इसको बोलते हैं मिक्स, मिक्स्ड फार्मिंग, ठीक है। जनरली क्रॉप्स और लाइव स्टॉक दोनों आपको चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए कि कैपिटल एक्सपेंडिचर कम थोड़ी होगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर तो थोड़ा ज़्यादा होगा, ठीक है, भले रिकरिंग एक्सपेंडिचर आपका कम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि एनिमल से आप पहले आ, कुछ मेन्योर्स क्रॉप में दे दो और क्रॉप्स का जो एक्स्ट्रा आ रहा है, जो वेस्ट है, वो एनिमल्स को खिला सकते हो, ठीक है। लेकिन इनिशियली जो है कैपिटल एक्सपेंडिचर इसमें क्या होगा, ज़्यादा ही होगा। तो पहला स्टेटमेंट तो क्या आ गया आपका, इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि आपको मान लीजिए दस भैंस ही खरीदने हैं दोस्तों, तो एक एक भैंस आजकल एक एक लाख का होता है, ठीक है। तो भैंस को छोटा मत समझिए आप लोग, ठीक है। तो एनीवे सेकंड स्टेटमेंट देखिए, fodder crops are an important component of mixed farming, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर एनिमल्स भी हम लोग पाल रहे हैं, मतलब जिसको कैटल्स भी अगर हम लोग पाल रहे हैं साथ के साथ, तो कैटल्स को खिलाने के लिए क्रॉप का कुछ पार्ट हम लोग को क्या करना होगा, फॉरेज क्रॉप लगाना होगा। सिर्फ इंसानों को खाने के लिए नहीं, जानवरों के खाने के लिए भी हम लोगों को कुछ ना कुछ वहाँ पर उगाना होगा। तो सेकेंड आपका हो गया करेक्ट। तो राइट आंसर क्या हो गया एटीन्थ का, बी टू ओनली। आइए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, और यहाँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना, ये ध्यान रहे। The term plankton includes only the microscopic plants and not the microscopic algae. दोस्तों आपको पता होना चाहिए जनरली कि प्लैंकटन्स जो है दो टाइप के होते हैं, एक होता है फाइटोप्लैंक्टन्स, ठीक है, जिसका एग्जाम्पल है एल्गी, और एक होता है जू प्लैंकटन, और जू प्लैंकटन का एग्जाम्पल है आपका क्रस्टेशियंस और प्रोटोजोआ, या फिर डाई एटम्स भी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। ये इनफैक्ट साइनो बैक्टीरिया भी इसका एग्जाम्पल है, डाइनोफ्लैगलेट्स भी इसका एग्जाम्पल है। लेकिन डाइनोफ्लैगलेट्स और ये साइनोबैक्टीरिया ये सब फाइटोप्लैंक्टन्स का एग्जाम्पल है दोस्तों, ठीक है, मतलब प्लैंक्टन्स हैं ये भी, ठीक है। तो ये ध्यान में रहे आपको कि जू प्लैंक्टन्स तो हो गए आपके क्रस्टेशियंस और प्रोटोजोआ, ठीक है, और फाइटोप्लैंक्टन्स में हो गए आपके एल्गी, सियानोबैक्टीरिया, डाइनोफ्लैगलेट्स, ठीक है। तो अब ये बोला है कि फाइट प्लैंक्टन्स का मतलब सिर्फ माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स है और माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स नहीं है, तो ये स्टेटमेंट तो क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया। बाकी दूसरा, दूसरा स्टेटमेंट कि cyanobacteria and dinoflagellates are examples of phytoplankton, तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है दोस्तों, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, राइट आंसर हो गया आपका, अच्छा यहाँ इनकरेक्ट पूछ रहा है तो नाइनटीन्थ का A, one only is the correct answer.
तो देख लीजिए। एक क्वेश्चन ट्वेंटी देखते हैं दोस्तों। With reference to organic fertilizers in India consider the following statements. तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर से रिलेटेड स्टेटमेंट्स आपसे पूछे जा रहे हैं। Fertilizer response ratio has been declining over time, बिल्कुल सही बात है। अब फर्टिलाइजर रिस्पॉन्स रेशियो क्या होता है कि जितना फर्टिलाइजर दिया उस एवज में कितना क्रॉप प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। तो अब जो है उतना ही फर्टिलाइजर देने पर अब उतना क्रॉप प्रोड्यूस नहीं हो रहा, उससे कम ही क्रॉप प्रोड्यूस हो रहा है दोस्तों, ठीक है। पहले अगर दो के जी क्रॉप प्रोड्यूस होता था एक के जी यूरिया से, ठीक है, तो अब एक के जी यूरिया से एक ही के जी क्रॉप प्रोड्यूस हो रहा है। तो fertilizer response ratio has been declining over time, this is a correct statement. फिर देखिए, composting is a biological process in which microorganisms decompose the organic matter. Again this statement is, is also correct. Composting का ये डेफिनेशन है, ये आपको पता होगा। फिर देखिए, oil cakes are insoluble in water but their nitrogen takes a long time to absorb in plants. दोस्तों ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स में ये जो ऑयल केक्स हैं इनको बोला जाता है कॉन्सेंट्रेटेड फर्टिलाइजर्स, और इनका जो नाइट्रोजन है वो एकदम इंस्टेंटली प्लांट्स के लिए रेडी हो जाता है दोस्तों, इंस्टेंटली अवेलेबल होता है प्लांट्स के लिए, इंस्टेंटली अवेलेबल फॉर इनटेक। ये सारे वर्ड्स आपको एकदम बुक में डिट्टो मिलेंगे। It become the nitrogen of oil cakes becomes instantly available for the plant intake. तो थर्ड स्टेटमेंट तो क्या है आपका इनकरेक्ट है, ठीक है। तो ट्वेंटी का राइट आंसर क्या हो गया, option number A, one and two only. Question twenty one देखते हैं दोस्तों। With reference to horticulture crop consider the following statements, और यहाँ पर हम लोगों को करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। तो पहला देखिए कि horticulture and market gardening is well developed in densely populated industrial districts of African countries and the Mediterranean regions. देखिए ये बात सच है कि मेडिटेरेनियन रीजन्स में हॉर्टिकल्चर और मार्केट गार्डनिंग जो है वो, अ, वेल डेवलप्ड है, बट अफ्रीकन कंट्रीज में दोस्तों ये उतना वेल डेवलप्ड नहीं हो पाया है, ठीक है, इसलिए तो वहाँ पर गरीबी है दोस्तों, ये तो आप समझ ही सकते हैं। पहला स्टेटमेंट तो क्या है, इनकरेक्ट है। फिर देखिए, the regions where farmers specialize in vegetables only, farming is known as truck farming. ये बात सही है कि कुछ जगह के लोग जो है सिर्फ, ए, सब्जियों की खेती करते हैं, तो सब्जी उगाते हैं, सुबह सुबह ट्रक वाले आते हैं, ठीक है, सब्जी यहाँ से तोड़ करके ट्रक में सीधा लोड, इसको सिंपली बोलते हैं ट्रक फार्मिंग। वो पूरी फार्मिंग ही ट्रक के, के लिए की जाती है। वैसे वैसे जगहों में ट्रकों का खूब आना जाना रहता है दोस्तों, क्योंकि ट्रक से इन सारे सब्जियों को इन बहुत कम देर में कहाँ पर जा सकता है, मा-, मंडी तक पहुँचाया जा सकता है। तो इसको एक्चुअली में ट्रक फार्मिंग बोलते हैं। एकदम ध्यान रहे, वेजिटेबल्स ओनली जहाँ पर उगाया जा रहा है वो भी लार्ज स्केल पर, तो उसको क्या बोलेंगे, ट्रक फार्मिंग बोलेंगे। सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट, तो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का बी, टू ओनली।
देख लीजिए। आई क्वेश्चन ट्वेंटी सेकेंड देखते हैं दोस्तों। With reference to agriculture in India consider the following statements. तो इंडियन Agriculture से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिया हुआ है और करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। Sugar cane and sugar industry in India India is largest agro based industry before the cotton industry. दोस्तों ये गलत है, सबसे बड़ी जो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है वो कॉटन इंडस्ट्री ही है इंडिया में, ना कि शुगर और शुगर केन इंडस्ट्री है। Sugar and sugar cane industry is the second largest agro based industry. तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो हो गया आपका इनकरेक्ट। फिर देखिए, states announce state advised price at levels higher than FRP, ठीक है। एफआरपी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस। तो जैसे एमएसपी को कौन ये बताता है, एमएसपी डिक्लेयर किया जाता है आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। बेसिकली एक कमेटी है, उसका नाम तो अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, एक सीएससीपी कमेटी है, commission on committee on agricultural cost and prices, ठीक है। तो ये इसको रिकमेंड करता है। और फिर एक दूसरी कमेटी है जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत है, ठीक है। अगर उसका किसी को नाम अभी एग्जैक्टली याद आ रहा है तो वो स्टेट कमेंट में बता देगा मुझे, ठीक है। तो वो फिर एमएसपी डिक्लेयर करती है, वैसे ही एफआरपी भी डिक्लेयर करती है, ठीक है। तो ये हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। But in addition to that जो है स्टेट जो है स्टेट एडवाइज्ड प्राइस डिक्लेयर कर सकती है जो कि एफआरपी से थोड़ी हाई होती है, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका क्या है, करेक्ट है। तो राइट आंसर क्या हो गया ट्वेंटी टू का बी, टू ओनली। ये ट्वेंटी थर्ड देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर एक कीवर्ड दिया गया है रटून क्रॉपिंग या रटूनिंग। रटूनिंग किसको बोलते हैं दोस्तों? आपने एक क्रॉप उगाया, क्रॉप लगाया, क्रॉप बड़ा होते गया, पूरा बड़ा हो गया, ठीक है। आपने यहाँ तक क्रॉप को काट लिया, फिर ये जो बचा हुआ पोर्शन है, ठीक है, ये जो बचा हुआ पोर्शन है उसको कहीं डिस्प्लेस उस्प्लेस कुछ नहीं करना, फिर इसी के ऊपर से फिर ये उगने लगा, ठीक, फिर आपने इसको काट लिया, फिर इसी के ऊपर से फिर से उगने लगा, ठीक है, फिर से आपने इसी को काट लिया। तो ऐसे क्रॉप्स को बोलते हैं हम लोग रटून क्रॉपिंग। एक बार उगाओ कई बार काटो। और रटून क्रॉपिंग बनाना में भी होता है, शुगर केन में भी होता है, सोरघुम में भी होता है और पाइनएप्पल में भी होता है। पाइनएप्पल में तो कई बार तीन मतलब चार से पांच बार रटूनिंग कर सकते हैं, बाकी जनरली दो बार या तीन बार रटूनिंग होती है, लेकिन पाइनएप्पल में बहुत बार रटूनिंग हो सकती है दोस्तों, ठीक है। बट ऐसा नहीं कि आप बहुत उसको सालों साल फिर रटूनिंग ही करते रहें, क्योंकि हर बार जैसे रटूनिंग की इफिशियंसी धीरे धीरे घटती जाती है। जैसे पहली बार उस शुगर केन में बहुत सारा मान लो शुगर मिला, ठीक है, तो दूसरी बार थोड़ा कम शुगर मिलेगा, तीसरी बार थोड़ा कम शुगर मिलेगा, तो फिर चौथी बार किसान सोचेगा ना कि यार चलो फ्रेश उगा लेते हैं, ठीक है।
तो इसलिए ये नहीं कि एकदम लगातार आप उसकी रटूनिंग कर ही सकते हैं, बट हाँ ये है रटून क्रॉपिंग, ध्यान में रहे रटून क्रॉपिंग। ट्वेंटी थर्ड का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी। अरे दोस्तों यहाँ पर टीलेज से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिया हुआ है, ये following statements regarding tillage in India और करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। टीलेज का मतलब क्या होता है, खेत की जो जुताई करते हैं हम लोग उसी को टीलेज बोला जाता है, ठीक है। तो tillage is beneficial to reduce run off of water and reduce soil erosion. देखिए अब ये डिपेंड करता है कि कैसा टीलेज है, बट हाँ अगर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव टीलेज करते हैं तो सॉइल इरोजन बढ़ भी सकता है, बट जनरली टीलेज करके आप सॉइल इरोजन को घटा भी सकते हैं और वाटर के रन ऑफ को तो बिल्कुल कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि टीलेज के साथ साथ आप क्या बनाते हैं, मेढ़ बनाते हैं, मेढ़, मेढ़, ठीक है। ये जैसे ये खेत हो गया फ्लैट, बीच बीच में जैसे मेढ़ के जैसे बनाया जा, जाता है, इसके बीच में हम लोग इसको क्या बोलते हैं, क्यारी बोलते हैं इसको, इंग्लिश में क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं अभी आ रहा है, गॉड ब्लेस मी दोस्तों, <laughs> बहुत सारा छींक आने लगता है अचानक से। तो आइए, तो ये आप समझ गए कि टीलेज जो है वो उसके थ्रू सॉइल इरोजन को कंट्रोल किया जा सकता है और वाटर के रन ऑफ को भी रिड्यूस किया जा सकता है। लेकिन अगर अनसाइंटिफिक टीलेज किया जाए तो उसका अपोजिट भी हो सकता है। तो वैसे first statement in general true है। फिर दूसरा देखिए, zero tillage degrades organic matter content due to high mineralisation of soil. देखिए ये तो गलत है, जीरो टीलेज जो है वो जनरली सॉइल के लिए बेनिफिशियल माना जाता है क्योंकि ये ऑर्गेनिक कंटेंट को बढ़ावा देता है, ठीक है। अब जीरो टीलेज का मतलब क्या है कि खेत की बार बार हम लोग जुताई नहीं कर रहे हैं, खेत की बार बार जुताई नहीं कर रहे हैं, तो खेत के जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो मस्त सुरक्षित हैं, उनका ग्रोथ हो रहा है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट तो सॉइल का बढ़ेगा और मिनरलाइजेशन, हाई मिनरलाइजेशन नहीं होगा, मिनरलाइजेशन कंट्रोल में रहेगा दोस्तों। तो सेकेंड स्टेटमेंट क्या है आपका, इनकरेक्ट है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर्थ का ए। तो देख लीजिए एक क्वेश्चन ट्वेंटी फिफ्थ देखते हैं।
देखिए यहाँ एमएसपी से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिया हुआ है और हम लोगों को इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो MSPs are announced during harvesting season for certain crops on the basis of recommendations of the Commission for Agricultural Cost and Prices. तो दोस्तों ये जो एमएसपी है वो आपका हार्वेस्टिंग के दौरान अनाउंस नहीं किया जाता। अब खेत में आपने अनाज उगा ही दिया, अब उसको काट लिया, तो काटने के दौरान एमएसपी अनाउंस करने से क्या फायदा, ठीक है। इनफैक्ट एमएसपी को अनाउंस किया जाता है क्रॉपिंग सीजन के पहले, ठीक है, क्रॉपिंग सीजन के यानी सोविंग सीजन के पहले, मतलब फसल लगाने से पहले उसको अनाउंस किया जाता है, ताकि अगर गवर्नमेंट चाहती है कि हम लोग को वीट की वीट जो है उसकी पैदावार अगर बढ़ानी है, ठीक है, और राइस की पैदावार घटानी है, एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, तो वो क्या करेगी कि एम एस वीट के सीजन से पहले, क्रॉपिंग सोविंग सीजन से पहले बोलेगी कि वीट का एमएसपी हम लोग बढ़ा रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान क्या करेंगे, वीट उगाएंगे। और राइस से की, की अगर हम लोग को पैदावार घटानी है, मान लीजिए बहुत सारा राइस पड़ा हुआ है हमारे पास, तो राइस की एमएसपी को थोड़ा घटा देंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान राइस को नहीं उगाना चाहेंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये तो फायदा होगा ना सोविंग सीजन के टाइम में अगर एमएसपी अनाउंस किया जाता है तो। अब अगर सोविंग उसकी ऑलरेडी हो ही चुकी है, हार्वेस्टिंग के दौरान अगर एमएसपी अनाउंस कर रहे हैं तो वो बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है, वो जो गवर्नमेंट जो है वो मैनिपुलेट नहीं कर पाएगी प्रोडक्शन को, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो क्या है आपका इनकरेक्ट है। फिर दूसरा स्टेटमेंट देखिए, the MSPs are fixed at incentive levels to induce more investment by farmers in the farm sector. ये बिल्कुल सही बात है। टोटल ट्वेंटी थ्री क्रॉप्स पर एमएसपी अनाउंस किया जाता है, ठीक है। उसमें आप ध्यान रहे कौन कौन सा क्रॉप है, एक बार नाम सुन लीजिए, चाहे तो आप लिख के इसको याद भी कर सकते हैं। सात सेरेल्स हैं, पहला गलत है, दूसरा सही है, सेवन सीरियल्स हैं। चलिए मैं यहाँ दिखाता हूँ आपको। तो सेकेंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, फर्स्ट इनकरेक्ट है, राइट आंसर हो गया ट्वेंटी फिफ्थ का ए वन ओनली। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन से क्रॉप्स पर एमएसपी दिया जाता है। तो देखिए सेवन सीरियल्स हैं, पैडी, वीट, बार्ली, ज्वार, बाजरा, मेज एंड रागी। फिर पांच पल्सेस हैं, ग्राम, फिर अरहर जिसको तूर भी बोला जाता है, फिर मूंग दाल, उड़द दाल और लेंटिल। फिर देखिए एट ऑयल सीड्स जिसमें से है ground nut, rape seed, mustard, तोरिया, soybean, sunflower, sunflower seed, sesamum, safflower seed and niger seed. फिर देखिए copra, raw cotton and raw jute, इन सभी पर एमएसपी अनाउंस की जाती है। आइए क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स तो देखते हैं।
देखिए which of the following are micro organisms acting as bio fertilizers, इनमें से कौन कौन से जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है जो कि बायो फर्टिलाइजर्स की तरह, अ, यूज किए जा सकते हैं, ठीक है। तो पहला है राइजोबियम, ठीक है, तो राइजोबियम बेसिकली बायो फर्टिलाइजर की तरह यूज किया जा सकता है दोस्तों। फिर देखिए एनाबाइना, एनाबाइना क्या है, एक टाइप का ये बैक्टीरिया है दोस्तों, ठीक है, तो ये भी आपका, अ, बायो फर्टिलाइजर की तरह यूज किया जा सकता है। फिर सल्फर डिजॉल्विंग बैक्टीरिया, ये भी आपका बायो फर्टिलाइजर की तरह यूज किया जा सकता है। फिर फिश मिल, फिश मिल भी बायो फर्टिलाइजर की तरह यूज किया जा सकता है, बट ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो I don't think की है, ठीक है। फिश मिल यानी कि जैसे, अ, जो मछली उद्योग में जो बची खुची मछलियाँ हो जाती हैं, ठीक है, जो बिक नहीं पाई तो उनको ड्राई करके उनका पाउडर बना करके उसको खेतों में छिड़क दिया जाता, छिड़क दिया जाता है। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है वैसे तो, ठीक है, आ, तो पता नहीं इसको नहीं काउंट करते हम लोग। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, लेकिन ओनली 1 2 एंड 3 ऑप्शन नहीं है। तो चलो दोस्तों इसको भी ले लेते हैं, देख लीजिए थोड़ा बहुत आपको ना कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है डिपेंडिंग ऑन अपॉन ऑप्शंस। अगर वो ऑप्शन, अब यहाँ शायद ये ऑप्शन सेट करते टाइम ये भूल गया है कि इसने माइक्रो ऑर्गेनिज्म पूछा है। अब ये बायो फर्टिलाइजर तो ये है फिश मिल, तो चलिए ठीक है उसको देख लीजिए। ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर क्या हो गया, option number D 1 2 3 and 4। यहाँ देख लीजिए कुछ सिम्बोटिक, सिम्बायोटिक, अ, बैक्टीरिया होते हैं जैसे राइजोबियम, ये जो दाल होती हैं, ठीक है, लेंटिल्स या लेग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं उनकी जड़ों में पाए जाते हैं राइजोबियम बैक्टीरिया। फिर नॉन सिम्बायोटिक कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं जैसे, अ, हो गया आपका एरोबिक बैक्टीरिया जो है नॉन सिम्बायोटिक में एजोबैक्टर, एजोमोनास और एजोस्पिरिलियम। फिर एनारोबिक बैक्टीरिया हो गया क्लोस्ट्रीडियम और क्लोरोबियम। फिर इसके अलावा है बेसिलस, फिर, अ, एसिरीचिया, ये सब ध्यान रखिए, एक एक बार सुन लीजिए कम से कम। फिर देखिए ब्लू ग्रीन एल्गी है एनाबाइना, देखिए मैंने वहाँ गलती से बोल दिया था कि एनाबाइना एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया एनाबाइना एक ब्लू ग्रीन एल्गी है। फिर एना, अ, बाइनोप्सिस और नोस्टो, एनाबाइना, एनाबाइनोप्सिस और नोस्टो, ये सब क्या है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, इनका भी यूज किया जा सकता है बायो फर्टिलाइजर के रूप में। फिर ठीक है, फिर एजोला है, ये भी बायो फर्टिलाइजर के रूप में यूज किया जा सकता है। सल्फर डाई डिजॉल्विंग बैक्टीरिया, इसका भी यूज बायो फर्टिलाइजर के रूप में किया जा सकता है। फिश मील का भी प्रयोग बायो फर्टिलाइजर के रूप में किया जा सकता है, हालाँकि ये, अ, आपका, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो ये नहीं है, लेकिन हाँ इसका यूज बायो फर्टिलाइजर के रूप में किया जा सकता है। तो ये हो गया ट्वेंटी सिक्स का दोस्तों। ऐसे कोई भी चीज़ों को ना आपको पूरा ढंग से याद नहीं करना है, बस चार पाँच छः बार उसको क्या करिए कि आपके नज़रों से वो गुजरना चाहिए। मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि वो गलत नहीं होगा, टाइम आने पर आप सही आंसर चूज कर लेंगे, बट बशर्ते कि पाँच से छः रिवीजन आपका होना चाहिए दोस्तों।
आई क्वेश्चन ट्वेंटी सेवेंथ देखते हैं, which of the following are the characteristics features of permaculture. ठीक है, तो पर्माकल्चर क्या दोस्तों होता है दोस्तों? पर्माकल्चर एक डिजाइन सिस्टम है। जैसे आप खेती करते हैं तो क्या करते हैं, पहले प्लफिंग करते हैं यानी जुताई करते हैं, वहाँ पे फिर इरिगेशन करते हैं, सिंचाई, ठीक है, उसमें आप बुआई करते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे बहुत सारे प्रोसेसेस आपको करने पड़ते हैं, तब जाकर के आपको क्रॉप मिलता है। लेकिन जंगल में जो पेड़ है वहाँ से तो आप फल डायरेक्ट ले लेते हैं जाकर के, ठीक है, वहाँ पर तो आपको ना जुताई करना, ना सिंचाई, ना बुआई, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो एक नेचुरल सिस्टम है। पर्माकल्चर में हम लोग क्या करते हैं, आर्टिफिशियली उसी टाइप का एक नेचुरल सिस्टम क्रिएट करने का कोशिश करते हैं जो हमारे इकोलॉजी के रूल्स पर चलता हो, ठीक है। तो ये आप समझ लीजिए, ये है आपका पर्माकल्चर। अब देखिए, it can help degraded ecosystems recover health and wilderness, ये बिल्कुल सही बात है। डिग्रेडेड इकोसिस्टम्स में हम लोग इसको यूटिलाइज कर सकते हैं, क्योंकि डिग्रेड हो चुका है जो, तो उसको इकोलॉजिकली अगर हम लोग रीग्रो करने की कोशिश करें तो वो उसके लिए बेनिफिशियल होगा, ठीक है। फिर दूसरा देखिए, it promotes organic agriculture and completely eliminates use of pesticides. तो ये स्टेटमेंट देखिए वैसे आपको एक्सट्रीम लगेगा, ठीक है, बट ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि पर्माकल्चर में ये सब पेस्टिसाइड वगैरह का यूज नहीं किया जाता, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, जो नेचुरल इकोलॉजिकल मेथड है उसको फॉलो करना है। जंगल में कौन सा आप पेस्टिसाइड और वीडीसाइड यूज कर रहे हैं, वो सब तो होता नहीं है। फिर देखिए, it can be applied in any ecosystem no matter matter how degraded, बिल्कुल सही बात है। हाँ, टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा डिग्रेडेड इकोसिस्टम है तो, बट इसको कहीं पर भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है। फिर देखिए, it aims to minimize symbiotic and synergistic relationship between site components, ये गलत है। इट एम्स टू मैक्सिमाइज, ठीक है, नेचुरल जो सिस्टम होता है वो सिनर्जिस्टिक होता है। जैसे एक जंगल में थोड़ा सा तालाब है, ठीक है, कुछ ग्रासेस, ग्रासलैंड्स हैं, फिर कुछ एनिमल्स हैं, फिर कुछ ट्रीज हैं, तो ये सब ये क्या कर रहे हैं, एनिमल्स तालाब से पानी पी रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ट्रीज के पास और घास के पास जा करके सुसु कर रहे हैं, या मतलब जो भी <laughs> कर रहे हैं उससे इनको क्या मिल रहा है, फर्टिलाइजर्स मिल रहा है। फर्टिलाइजर्स मिलने से ट्री ग्रो कर रहा है, ट्री ग्रो हो रहा है तो एनिमल्स उन्हीं ट्री में से फल खा रहे हैं, इन्हीं ग्रासेस को खा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा सिस्टम क्या है, सिनर्जिस्टिक सिस्टम है, ठीक है। ये सिम्बायोटिक रिलेशन, सभी एक दूसरे को क्या पहुंचा रहे हैं, फायदा पहुंचा रहे हैं, ठीक है। तो जब हम लोग को नेचुरल इकोलॉजिकल पैटर्न को ही डिजाइन करना है तो सिम्बायोटिक और सिनर्जिस्टिक रिलेशन को हम लोग मिनिमाइज क्यों करेंगे, हम लोग तो उसको मैक्सिमाइज करेंगे ना। तो फोर्थ आपका हो गया इनकरेक्ट स्टेटमेंट। ट्वेंटी सेवेंथ का राइट आंसर हो गया option number A, one two and three only.
इसको देख लीजिए। आई क्वेश्चन ट्वेंटी एट देखते हैं दोस्तों। यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिया हुआ है और हम लोगों को करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। देखिए, sodium, iron and manganese in large amounts play a significant role in plant growth. मैंने आपको पहले ही बताया कि nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, ठीक है, ये छह जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनको बोलते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। और मैक्रो न्यूट्रिएंट हम लोगों को चाहिए लार्ज अमाउंट्स में। इनके अलावा अगर कोई भी न्यूट्रिएंट हम लोग को चाहिए तो वो न्यूट्रिएंट्स चाहिए हम लोग को स्मॉल अमाउंट में, क्योंकि वो इनके अलावा जो भी न्यूट्रिएंट होंगे वो होंगे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, ठीक है। तो अब देखिए सोडियम, आयरन एंड मैग्नीज ये यहाँ पर है क्या कहीं पर भी? यहाँ तो क्या है, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, ये इसमें नहीं है। तो ये लार्ज अमाउंट में कैसे सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर सकते हैं? ये तो बिल्कुल गलत है। ये सारे चाहिए हम लोग को स्मॉल अमाउंट में। पहला स्टेटमेंट हो गया आपका इनकरेक्ट। फिर देखिए, देखिए nitrogen is helpful in photosynthesis and an integral part of chlorophyll, तो बिल्कुल सही, नाइट्रोजन जो है वो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है और ये क्लोरोफिल का एक पार्ट भी है। फिर देखिए potassium gives an energy to plants for water to, to flow in upward direction till leaves. देखिए दूसरा सही है। तीसरा देखिए पोटेशियम मैंने आपको बताया था, पोटेशियम हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपोर्ट ऑफ सॉल्ट यानी मिनरल्स, वाटर और साथ के साथ ट्रांसपोर्ट ऑफ ग्लूकोज। तो यही चीज बोल रहा है, transport gives an energy to plants for water to flow in upward direction till leaves. तो ये भी आपका क्या करेक्ट है। पोटेशियम का काम है ट्रांसपोर्ट दोस्तों, चाहे जो पत्तों ने जो ग्लूकोज बना है उसको पूरे पेड़ तक पहुंचाना या फिर जड़ों के पास से सॉल्ट और वाटर को पूरे पेड़ तक पहुंचाना। Potassium will be used for transport, एकदम हंड्रेड परसेंट इसको याद रखिए, ठीक है। तो ट्वेंटी एट्थ का राइट आंसर क्या हो गया? Option number B, two and three only. Twenty ninth देखते हैं दोस्तों। Consider the following statements about agricultural subsidies in W T O, ठीक है। तो आपको पता है कि डब्ल्यू टी ओ के अंतर्गत तीन टाइप के बॉक्सेस होते हैं एग्रीकल्चरल सब्सिडीज में, ठीक है, आप याद रख सकते हैं। एक होता है रेड बॉक्स, फिर एक होता है ग्रीन बॉक्स और एक होता है आपका एम्बर बॉक्स, ठीक है। तो ग्रीन बॉक्स में तो उस टाइप की सब्सिडीज हैं जो कि डायरेक्टली किसी एक क्रॉप को टारगेट नहीं कर रही है। जैसे कि आपने क्या किया कि पीएम किसान के तहत सभी किसानों को दो दो हज़ार या छः छः हज़ार रुपये दे दिए, तो ये किसी एक पर्टिकुलर क्रॉप को टारगेट करके तो बनाई नहीं गई है, ठीक है। तो ये हो गया ग्रीन बॉक्स सब्सिडी, ये आप कितना भी मात्रा में दे सकते हैं, ठीक है। फिर है एक रेड बॉक्स सब्सिडी जो कि मार्केट को डायरेक्टली डिस्टॉर्ट करने का काम करे, ये बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। फिर देखिए एक है एम्बर बॉक्स सब्सिडी जो कि मार्केट को डिस्टॉर्ट तो, तो कर रही है, ठीक है, लेकिन इसको कुछ मात्रा में दिया जा सकता है। तो इसका कुछ कुछ मात्रा डिफाइंड है दोस्तों, जैसे टेन परसेंट समथिंग ये है, ये डिफाइंड है। और एमएसपी जो है, हम लोग जो आ, किसी किसी क्रॉप के लिए एमएसपी देते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस प्रोवाइड करते हैं, वो भी एम्बर बॉक्स के अंतर्गत वो कवर होती है दोस्तों, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला स्टेटमेंट क्या है, the agricultural subsidies which cause minimal और no distortions to trade are put under the blue box. ये मैंने आपको बताया कि अगर कोई भी डिस्टॉर्शन नहीं कर रही है तो उसको हम लोग किसमें रखेंगे, ग्रीन बॉक्स में रखेंगे। तो पहला स्टेटमेंट तो क्या आपका इनकरेक्ट हो गया। फिर दूसरा स्टेटमेंट देखिए, amber box includes government policies of minimum support price. मैंने अभी आपको बताया कि एम्बर बॉक्स में ही एमएसपी आती है, तो सेकंड क्या है, करेक्ट है। तो ट्वेंटी नाइन्थ का राइट आंसर हो गया option number B, two only. चलिए दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये सेशन कंप्लीट होता है। अगर आपको ये आ, सेशन अच्छा लगा तो आप मेरे telegram channel C S C with Anand Mohan को ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको ये प्रॉमिस करता हूँ कि आप इस पूरे सीरीज को अगर फॉलो करेंगे तो आपका UPSC Prelims का एग्ज़ाम जो है वो काफ़ी आसान हो जाएगा। चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।